डरने वाले नहीं घबराने वाले नहीं आप घबरा चुके हैं बुकालाहट का शिकार हैं और आप हर लिहाद से हार चुके हैं इस तरह की हत्कंडे और मैं समझता हूँ कि सरकार से ज्यादा सरकार की वफादार बनने की कोशिश मत करें अभी हालात आप ही खराब कर रहे हैं हम तो अभी 27 अक्तूबर का इंतिजार कर रहे हैं कि 27 अक्तूबर मुल्क भर में जमियत अलमाई भाई उसे इज़ार यद्जहती के लिए मुझाहिरे होंगे और उसमें अपोजिशन की तमाम जमाते उन मुझाहिरों में इंशालला शरीक होंगी और फिर 31 अक्तूबर को आज़ादी मार्च के काफिले काइद जमियत की क्यादत में इसलाम अबाद में दाखिल होंगी लेकिन सरकार की पेट में अभी से मरोड शुरू हो गया है तो आप घबराएं मत हमारे डंडू से डरें नहीं बार बार हाई कोट का दर्वाजा गेर जमूरी अंदास से कटाते हैं मगर मैं खिराज तहसीन पेश करता हूँ हाई कोट के जजिज को कि उनके बार बार उन दर्वास्तों को मुस्तरद करते हैं जमूरियत की बात करते हो शर्म नहीं आती हमारे जबान पे कटगल लगाते हो हमारे बयानात पे कटगल लगाते हो पेमरा मैं इसकी किरदार की शदीद मुझम्बद करता हूँ मगर पेमरा शायद खुद से न करता हो अपने आकाउं को खुश करने के लिए मौलाना फजरहमान आज उनके लिए बड़ा मुश्किल बना हुआ है इसलिए वो घबराहट का शिकार है किसी ने किसी हवाले से मौलाना फजरहमान का पेगाम उनकी बात कौम तक न पहुँचे दुनिया तक न पहुँचे कि सेलेक्टड हुकुमरान जिन्होंने डेर साल पूरे किये डेर साल के अंदर पाकिस्तान की माईशत डूबने लगी है नौजवानों को रोजगार जो बरसरे रोजगार थे उनको निकाला जा रहा है देखिए आपके इसलामबाद में जो पीमडी सी एक इदारा था उसे तहलील कर दिया गिया और तीन सौ से ज्यादा जो मुलाजमीन जो बीस पचीस साल से वहां ड्यूटी दे रहे थे उनको फारिख कर दिया गिया अब पी एंडी सी के जो मुलाजमीन है आज में इसलामबाद में सरापा एहतिजाज है इसी तरह डॉक्टर्ज जो पिशावर के डॉक्टर्ज है या मुल्क भर के डॉक्टर्ज है ये जो एम टी आई एक्ट अब दिया है तो वो कहते हैं जी ये तो इसलाहाती पेकिज है क्या ये इसलाहाती पेकिज है या फिर इदारे को निजकारी की तरव ले जाए जा रहा है और आई एम एफ ने तो इनको कहा है कि इदारों को निजकारी करो वरना तुम्हारा मसला हल नहीं होगा आज किसी मनाफ़ बखश इदारे को प्राविट सेक्टर में दे देते हैं कल किसी और मनाफ़ बखश इदारे को प्राविट सेक्टर में दे देते हैं तो इस तरह करकर आके ये पूरे मुलक को मुलकी इदारों को मनाफ़ बखश इदारों को जाहरे जो इदारा मनाफ़ ब अफ़ बख्ष इदारे हैं उनको वो बेच रहे हैं इसलिए कि बजट आ रहा है और इनका हमेशा तरीका ये रहा है कि असासे बेच के करदे लेके बजट बनाओ जो एड़ाकिजम चल रहा है उसी एड़ाक की बुनियाद पर फैसले करो एड़ाक की बुनियाद पर बजट ब ये नाःल हकुमरान हमारी आवाज को रोकना चाहते हैं मगर आपको भी मैदाद देता हूं कि अपनी हद तक आप पूरी कोश्ट करते हैं कि हमारी आवाज कौम तक पहुँचे उसके शासाथ मैं सोशल मीडिया का भे शुकरी आदा करता हूं कि वो बरवक्त हमारी आवाज जो हैं नसिर्फ मुलक में बलके पूरी दुनिया में पहुचा देते हैं तो हम ज्यादतर सरकार के अब मोताज नहीं रहें और इंशालल्ला और इंशाललब को बर नाएच मुस बर्में इंशालल्ला हुए होगग और इकतीश अक्तूबर का जो आज़ादी मर्च है उर ता हमें कहते हैं कि जी ये अमन-अमान का मसला पैदा कर रहे हम तो भी पहुँचे नहीं आप ने दो सौ से ज्यादा कंटेनर लाके इसलाम अबाद में फैग दिये हैं शाहराँ को बंद कर रहे हैं उस दिल में मैंने आप से कहा कि ये खंदके कोद रहे हैं जैसे कोई बाहर से कोई लशकर आ रहा हो हिंदुस्तान से कोई लशकर आ रहा हो अकल से काम लो इनका एक मुला जो रात मेरे साथ दुनिया चैनल पे था कहराएजी ये तो सुन्त है पगंबर करीम ص才 интересно भी खंदके खोडी थी तो मैंने कहा कि मदینे को मदینे में दाकिने के लिए और काफरों को मदینे में दाखिल रहने से रोकने के लिए खंदके खोडी थी तो आप किस को रास्ता रोक रहे हम झोई बाहर से आएं हम कोई मुलक द अगर वो पुन अमन रहे तो इन्शाला इसलामाबाद का मिलियन मार्च इसलामाबाद का आज़ादी मार्च भी पुर अमन होगा बशरते कि आप मुदाखिलत न करें खैबर पक्तूरखा के वजिर आला बड़ी बातें जो करता रहा है लेकिन अब इतने घबराट का शिकार है कि तीन चार रोज से उन्होंने कंटेनर जो है वो मोटर वे के द्याने पे भी रख दी है और जीटी रोड को बंद करने के लिए भी रख दी है तो उस दिन मैंने कहा कि हमारा काम यह आसान कर रहे है हमें कंटेनर रख के बंद करना था रोड और उन्होंने हमारा काम आसान कर दिया तो अब यह है कि अगर वो इस तरह करना चाहते हैं तो वो खुद मुलक को लाकडाउन करेंगे हम तो नहीं कर रहे हमारा तो एक पुरा दुल्मा इसलाम नहीं है बलकि नौजमाते हम मिलकर आजादी मार्च कर रहे हैं और पूरी कौम हमारी पुष्ट पर हैं ताजिर वुकला डॉक्टर्ज टीचर्ज तलबा नौजवान पूरी कौम हमारे साथ है तो इन्शालों लजीम ये नाकाम होंगे मायूस होंगे आज मैं फिर उस एलान को दोराता हूं कि 27 अक्तूबर को मुलक भर में डिस्टिक हेड़ कौर्टर्ज पे एतिजाजी मुझाहरे होंगे मुझमती करारदादें पास होंगी और कश्मीरी भाईयों के साथ इजहारे यग जहती होगा उसके बाद जो हमारे दूर दराद के काफिले हैं मसलन कराची है गवादर है इसी तरह चमन है गिलगित बलतिस्तान है चत्राल है या लाहर और मुलतान रहिम्यार खान ये काफिले इसलाम अबाद के लिए रवाना होंगी लेकिन हमारा एक मर्बूत निजाम है उस निजाम के तद हम एक दूसरे के साथ राबिते में रहेंगे जब काइद जम्यत का काफिले इसलाम अबाद को करीब होगा तो ये जो दूर दरासे जो काफिले हैं जो बरदान से पहुंच रहे होंगे जो मासिरा से पहुंच रहे होंगे जो लाहर से आ रहे होंगे और ये सारे काफिले यक जा हो के इन्शालला और बहुत बड़े काफिले की सूरत में इस्लामबाद में दाखिल होंगे तो मैं समझता हूं के इन्शालला हमें रोकना इनकी बसकी बात नहीं है लहाजा मुदाखिलत न करें और हम आराम से आके अपना पावर शो करेंगे और अपना इहतिजाज रिकार्ड करवाएंगे आजादी मार्च जो हम लेकर आ रहे हैं शो करेंगे और उसके बाद पिर काईदीन ने जो भी फैसला किया उस में पर फिर वही होगा और उसी को हम सब फालो करेंगे तो लेहाज़ा और देखिए ये हकूमत अपोजिशन से इनतिकाम ले रही है किसी भी शक्सियत को किसी भी फर्द को अगर वो मुल्जिम है अभी मुजिर्म नहीं है तो दुनिया में उसको उसी तरह डील किया जाता है जब वो मुजिर्म बनता है तो पिर पता चलता है कि उसकी जुर्म की नौईयत किया है फिर उसी तरह उसको डील किया जाता है फिर उसको कितनी साल की सजा हुई है उसको उसी तरह रखा जाता है जेल में किसी शखस को किसी फर्द को आपने जेल में डाल दिया इससे बड़ी सजा क्या हो सकती है लेकिन खाकानबासी काल को ठीडी में बन जनाब मिया नवाज शरीफ साहब अर्से से आप सुनते रहें सोशल मीडिया पे भी कि उनकी सेहत ठीक नहीं है उनकी तबियत ठीक नहीं है उनको इलाज के लिए अपने डाक्टिनों के पास जाना चाहिए लेकिन उसको नहीं छोड़ रहें और ऐसी हालत में उनको छोड़ा कि अल्ला उनको सेहत दे मैं तो दौागों हूँ कि अल्ला पाक उनको सेहत कामिला आजला मुस्तमिर रहता फरमाए मुश्किल तरीन हालात का जिस जवाम मर्दी से नवाज शरीफ ने मुकामिला किया है मैं समझता हूँ कि हमारी तरफ से उसको सुलूट और सलाम और खिराज तहसीन मर्द आहिन जनाब जरदारी साथ उन्होंने जेले में काटी है अब भी उनको जेल में रखा इस अमर में भी और बीमार में है मरीज भी है लेकिन इनको यकीन नहीं आता और एक कहते है इस बीमारी की हालत में बे आम इनसान बे होता है तो उसी की जास से कोई दुश्मनी नहीं होती वो दुआ गोर रहता है कि अल्ला करे इस बीमारी से इस इस इनसान को नजात लेकिन उस बीमारी के हालत में बे तनकीद करते हैं कि जी ये तो बहाने बनाते ये तो बीमार नहीं है ये तो कोई अबू बचाने निकले हैं बिलावल और ये इस तरह की मतलब तजहीक आमेज ये जुमले ये अलफाज और इसी तरह अपोजिशन को इंतिकाम का निशाना बनाना हर लिहाद से काबल मुझमत है जमियत अलमा इसलाम उसकी भरपूर मुझमत करती है जी अजा ये बताईए का कि हुकुमत की तरफी जो ये पॉइंट आ रहा है कि आप जो है दंडा जो लेके और आपको हम कैपिटल में इंटर नहीं होने देंगे आपको का यासीन पढ़ते हुए लाह अकबर कर कि आपको हम नहीं होने की तरफी तस देए पॉड़्यार के महारे saving जाएगो मैं एक थोड़ी सी वजाद कर दूँ कल सोशल मीडिया पर मैंने एक क्लिप देखा है जिसमें ये बावर करने की कोशिश की जारी जी के ये वो डंडे दिखा रहे हैं और कहरें जी इसमें बारूत बार रहे हैं तो हम समझते हैं कि ये कौम की आंखों में जूल डालने वाली बात है तो लोग हैं कि जिन्हों ने अपनी जानों का नजराना पेश करके काईद जमियत पे खुदकुश हमले हुए खुद मौलना अबलगफूर एद्री साथ पे खुदकुश हमले हुए हमारी खियादत शहीद हुई है लेकिन हमने कौम को हमेशा अमन का पैगाम दिया है अमन का प्रोग्राम दिया है और काईद जमियत ही वो जात है कि जिन्हों उन्हें तमाम के तमाम उलमा और दीनी तबके को आइन की तरफ लेके आए हैं उन्होंने असले की कभी बात नहीं किया देखें जो हमारे आर्मी को भी तरफ कर रखें जे इसका मतलब यह है कि फिर हकूमत मफलूज है हकूमत स्यासी हालात का मुकाबला नहीं कर पा रही अगर हकूमत कहती है कि मैं जायज हकूमत हूं उसके पास पबलिक है उसके पावर है तो फिर उसको फोज बुलाने की क्यूं जरूरत पेशा रही है उसको फोज एमरजनसी लगाने की जरूरत क्यूं पेशा रही है उसको द तो उस वक्त पेश आती है जब हकूमत फेल हो जाए तो अगर हकूमत आज कह दे कि मैं फेल हो गया हूँ मेरी तमाम सलाहियते खत्म हो गई है मैं मफलूज हूँ तो फिर फोज के हवाले कर दे इंतिजाम सारा तो ये ये तो नहीं कि एक तरफ से कहें कि जी हकूमत मजबूत ह है हकूमत जो है वो अपनी रिट कायम रखेगी और फिर फोज एक कहूमी इदारा है उसके मसाइल और भी ज़्याद है और आपके तवस्थ से मैं इंडिया ने जो हाल ही में बार्डर पे हमला किया है और हमारे लोगों को शहीद किया है मैं मूदी की इसकिरदार को इंडिय हे साथ हम करे हैं अगर खुदाना खास्ता मूदी हिमाकत करता है जंब के लिए चैलिज करता है तो हमारे ये रौद़ाकार जो लच वरदार है हमारे ये जमान जो हमारे साथ वाबस्त है इन्शालला अपने फोज के साथ, अपने इदारों के साथ शाना बाशाना खड़े होंगे तो मैं समझता हूँ कि फिर हकूमत फैल हो गई है कि वो अपनी मदद के लिए आर्मी बुला रही है वरना आर्मी बुलाने की जरूरत नहीं है फिर हमें बुलान साथ नहीं है देखें पहली बाट थो यह है कि अभी मैंने मदद की हमारे कारोगरूम कुछ इस तरह धंकाया जा रहा है इसी तरह मदार्स को सخت लेटर लिक जा रहे मदारिस आजाद हैं किसी इंतिजामिया के इस तरह के फरामीन के पाबंद नहीं है और मैं इंतिजामिया से कहना चाहता हूं कि वो मदारिस को धंकिया मेज लेटर लिखना बंद कर दे जहां तक आपने यह सवाल किया कि हकोमती कमेटी के रहبر कमेटी से राबिटे हैं अब तक बाजाबिता राबिता उन्होंने नहीं किया है हमारा मुतालिबा उन तक पहुँच गया है अभी देखना यह है कि वो उस मुतालिबे का क्या जवाब देते हैं कोई बेक डोर राबिते नहीं हैं जो राबिते होंगे वो ओपन होंगे पूरी काउम को एतिमाद में लेंगे और को पूरी काउम के जजबात को मदे नजर रखके फैसले करेंगे ऐसा नहीं होगा कि बेक डोर में बेट कर कोई फैसला किया जाए और काउम को पता नहों उसका ये शुक्रिया जी जै ये अब आपका जो धरना एंग बाकिस्टान के साथ आगे इसलिए आपको ये धरना ये अजादी मारच नहीं करता है ये धरना ये आजादी मारच तो हमारे कंट्रोल में है हम कर रहे हैं और खुदाना खासता अगर ऐसी सूरतिहाल होगी तो क्या हम नहीं देखेंगे क्या हमें पता नहीं होगा क्या हमारी आँखें बंद होंगी हम मुल्क के दिफा के लिए इन्शालला शेख रशीद से शेख रशीद की बेचारी की हैसियत क्या है आप मुझे बताने ये तो उड़ता हुआ परिंदा है कभी मुस्लिम लीग नू तो उसकी क्या हैसियते उसकी बात का क्या एतिवार है उसके पीछे कौन लोगी तो अबी सारे के मुझूरा यहां पर कौन लाइप नहीं जा नहीं जा नहीं कौन लाइप नहीं जा जाुता है मुझे जवाब मुझे जवाब दें इन्शालला आप बेफिकर रहें मुतमेन रहें आपकी मजबूरी को हम समझते हैं आपका कुल कुसूर नहीं है इसमें आप रजाकार के तोर पर ये काम कर रहे होते हैं अगर कहीं उपर से आडर हुआ आपको रोक दिया गिया कोई गिला नहीं आपसे और हमें एक डिएड़ साल से जो हमारा बाइकाट किया हुआ है आपके चैनल ने हमने आज तक किसी चैनल को बुरा बरा नहीं कहा आज तक किसी प्रेस कांफरंस में किसी जलसे में उसका नाम ले लिया तो इन्शाललहुलाजीम हमें आपके मजबूरियों का पता है आपके मुश्किलात का पता है जब हकूमते कमजोर होती है अखला की गिरावट का शिकार हो जाती है तो फिर इस तरह के हर्बे इस्तिमाल करते हैं पेमरा पे दबाव डालते हैं आप पर भी कदगन है आप पर भी कदगन है जमूरियत के दावेदार इनको शर्मानी चाहिए कि वो कलम को भी रोक रहें जबान को भी रोक रहें जलसे जलूस और मजाहरों पर भी कदगन और आपको मीडिया को भी हलांके मीडिया उसका काम उसका फर्ज ये है कि कौम को हर हाले से बाख़बर रखे और बाख़बर रखना सही ख़बर पहुचाना उसकी जिमादारी होती है तो मीडिया को भी रोक रहें तो लहाजा आप बेफिकर रहें इन्शालला अगर कहीं हमारे कार कुर्से आपको शिकायत पहुची तो मैं पार्टी का सेक्टी जर्लन हूँ आप मुझे कह दे ये मेरे अमीरे इसलामबाद के इन्शालला हु नजीम ऐसा होगा नहीं